नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर jio cinema एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं और जब आप उस एप्लीकेशन को ओपन करने का ट्राई करते हैं jio cinema एप्लीकेशन को, जब भी आप इस पर क्लिक करते हैं तो ये ओपन नहीं हो पाती है। तो अगर आपको ओपन करने में jio cinema एप्लीकेशन को ओपन करने में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आज की वीडियो आपके लिए है। यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताऊँगा इसका सोल्यूशन क्या है, जिससे आप इसको यूज़ कर पाएंगे और इसको ओपन भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं jio cinema एप्लीकेशन है, इसको अगर ओपन नहीं हो रही है, इसको सही करने के लिए आपको सिंपल सा काम कर लेना है। सबसे पहले तो आपके मोबाइल में सेटिंग होगी, सेटिंग पर आना है आपको। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, then उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपनी जितनी भी मोबाइल में इंस्टॉल एप्लीकेशन होंगी सभी देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, स्क्रॉल करके अपनी एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर jio cinema एप्लीकेशन को सर्च कर लेते हैं। तो अल्फ़ाबेट के हिसाब से ये जो है आपको सभी एप्लीकेशन यहाँ पर मिल जाएंगी। तो jio cinema एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर आपको jio cinema एप्लीकेशन मिल चुकी है। इसको यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, जैसे आप स्क्रॉल करेंगे नीचे रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अब आपको यहाँ पर सबसे पहले वाईफाई को सिलेक्ट कर लेना है, then उसके बाद मोबाइल डाटा को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ से आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब इन दोनों को क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपकी जो jio cinema एप्लीकेशन है उसको आप यूज़ कर पाएंगे, वो इजीली जो है ओपन भी हो जाएगी और आप उसको यूज़ भी कर पाएंगे। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना होगा। Then उसके बाद अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है तो उसके बाद क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो जो दूसरा काम है आपको क्या करना है, यहीं पर रहना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे ऊपर स्टोरेज। स्टोरेज पर आपको क्लिक कर देना है। नीचे क्लियर डेटा देखने को मिल रहा है, क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा, फिर यहाँ पर आपको ओके कर देना है। jio cinema एप्लीकेशन का आपको क्लियर ऑल डेटा करना है, then back आ जाना है। फिर अपने मोबाइल को एक बार ऑफ करना है और फिर से ऑन कर लेना है। जैसे आप देखेंगे आप अपना jio cinema एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे और ओपन भी कर पाएंगे, किसी तरह से कोई प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। यही कुछ ट्रिक्स हैं आपको अप्लाई करनी होगी, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.